कि अज़े लोग बहुत सारे हैं भाई साब जिन्हें पीतल की लॉंग कहीं मिल जाती है न तो वो अपने आपको सराफ मानने लगते हैं तो अज़े लोग बहुत हैं यह बात है उसार से अपने को सीख लेनी चाहिए और मैं आज ही कहना चाहूंगी चाहत बेशक आस्मा चूने की रखो लेकिन पाओं हमेशा धर्ती पर रखो यह सबसे बड़ी बात है बाई साब और यह आपने किया है इसलिए सब लोग यहां बैटी हुए हैं राजस्तान की पूर्व सियम वसंद्रा राजी ने एक बार फिर ठहरे हुए पानी में कंकर फेक दिया है राजनितिक विसलेशक वसंद्रा राजे के बयान को भाजपा अलकमान और सीएम भजनलाल शर्मा की आलोचना के तोर पर देख रहे हैं वसंद्रा राजे के ताजा बयान के बाद ये अटकले लगाई जा रही हैं कि उनका निशाना पार्टी अलकमान पर भी था जबकि कुछ का मानना है कि राजे के आलोचना राजसरकार के भीतर के लोगों पर थी जिसमें सीएम बजनलाल शर्मा और जिप्टे सीएम दिया गया था यही उनकी नराज़गी का कारण हो सकता है वसंद्रा राजे ने बिना किसी का नाम लिए कहा कि कई लोगों को पीतल की लोंग क्या मिल जाती हैं वे अपने आपको सर्राप समझ बैठते हैं राजे ने कहा कि चाहे बेशक आसमा चुने की तमन्ना रखो लेकिन अपने वाले भी असंख्य हैं वरना कई लोगों को पीतल की लोंग क्या मिल जाती है वे अपने आपको सर्राप समझ बैठते हैं उन्होंने कहा कि माथुर से ऐसे कई लोगों उसे सीख लेनी चाहिए चाहत बेशक आसमा चुने की रखो लेकिन पाव हमेशा जमीन पर रखो तो चले सुनवाते हैं आपको किस तरह से वसंद्रा राजी नी तीखा निशाना साधा है हुए हैं वो इसी की वज़े से बैठे हुए हैं नहीं तो क्या होता है भाई साब ऐसे लोग बहुत सारे हैं ऐसे लोग बहुत सारे हैं जिन्हें पितल की लॉंग कहीं मिल जाती है न तो वो अपने आपको सर्राफ मानने लगते हैं तो असे लोग बहुत हैं पर बात हो सार आप चूने की रखो लेकिन पाओं हमेशा धर्ती पर रखो यह सबसे बड़ी बात है और यह आपने किया है इसलिए सब लोग यहां बैटी हुए हैं सब लोग आप से मिलते हैं सब लोग आप और वो सही कह रहे थे कौन कि खर्चा छोटा स्टेट है पर खर्चा सबसे बड़ा होगा रंजान जी न करें बाइसा बात सही है है बहुत सुनर जगे ओम जी का घर खुला होगा ही होगा ही तो जो उस खुले घर के अंदर राजस्तान के लोग जाते ही रहेंगे मुझे विश्वास से आप हमको जैसे य उन्हों ने इस कारिक्रम को इतने सफल बनाया और आपने मुझे याद करके मुझे बुलाया इसके लिए आप सब को मेरा बहुत-बहुत धन्यवाद और इस अभिननन समारों के अंदर ऐसे व्यक्तित्व का अभी हम लोग सब अभिननन कर रहे हैं और ताजा ख़वरों के विजिट करें दफेक्ट इंडिया की वेबसाइट और डाउनोड करें दफेक्ट इंडिया एप